बधवार को हिंदो नवर्ष और गुड़ी पढ़वा होनी से सुभा से राव में चहल पहल दिखाएती है जहां सुभा सुरिक वार्ख देकर गुडधनिया बाठकर एक दूसरे को बधाई देने का सलसिलाच वलता रहा तो वही रावनगर में शाम को पांच बजे सकल हिंदू समाज के द्वारा रैली कायूशन किया है जिसमें भारी संख्या में युवा हातों में जंडे लहरात हुए नजर आया है जबकि चेत्री नवरात्री होने की कारण विधिविधान की साथ घरों में पूझा अरचना चलती रही ऐसी मानिता है कि चेत्री नवरात्री में सभी की मनुकामने पुर्ण होती है गुड़ी पड़वा पर घर भगवा जंडा लगाया किया और जगे हैं जगे हैं मंचु लगा कर फूल बरसाए गया है इधर यात्रा संयोजक भरत जंडी वाले एवं आनील गबर पातिदार ने यात्रा का भार माना है राउसी संवादाता इम्रान मंसुरी की रिपोर्ट सनातन धर्म से जुड़ी है मेरा मानना इसमें जैसा आपने प्रश्न किया है कि भई 15 वालों का इसमें कोई सयोग नहीं है तो व्य गाने चाहिश learnspen परमप्रा कर्याहे जो यात्रा रही है हमारी उसे को देखते वह यात्रा मारु कर रहा है जो सबीं दूर के जितनें भी अनुईuet अइन सबीं देर्म के सबीं लोग इसे में इससा लेता है उसमें यहां यात्रा नहीं, पहुंच पा रही है, वहां के लोग नहीं आते हैं। इस बार यात्रा को लेकर आपने पूरे युवा और गायोंनागर के प्रकुतिजण सामिल हुए। या अगली बार जो यात्रा निकले इसमें क्या मात्रसक्ती इसमें सामिल होगी। जो हमने दो थो लेकिन पूरो में जैसा यहात्रा जारी है जिसमें मailा हों को लेकिन अगली बार हम प्रयास करेंगे कि भई सारी महिला जितनी भी हैं भव्यता के साथ में अपने तनमंदन के साथ सही हो जाए बरत पाटिदार यात्रा सही हो जाए शर्चाइब हम युडवा सब् devotees से अहां सी तरीके से हिंदू राश्रक के मांग कि बढ़ती हो जो सब्सक्राइब करता में टिस्कैका करें? कि देश में जिस तरीके से हिंदू राष्ट की मांग बढ़ती जा रही है उसको देखते वे आप इस पर क्या कहना चाहिए यह विसाई वेसे तो मेरा है नहीं क्या बोलूँ पर जो देश की डिमांड और जो देश की मांग होना चीए वह होना चीए हमारा लक्ष 5,000 लोगों का था और लगबग लगबग 5,000 लोग से उपर हो चुके हैं इस यात्रा के अंदर पिछी वर्ष की पुण्ना तर्मय पिछ्ले वर्ष के मुकाबले आप देखेंगे इस वर्ष ज्यातरा निकल रहे है इसमें बहुत ज्यादा अर्सोल लाग से यात्रा मिकालेंगे अनिल बाटिदार यात्रा प्रबारी